एक मिनिट में आप अनार बहुत सारा छिल सकते हैं और बहुत आसान तरीके से क्योंकि आनार छिलना बहुत जहमत लगता है तो इस तरीके से हमने एक अच्छी क्वालिटी का अनार लिया है और इसको हम थोड़ा सा उपर से कट लगाएंगे ये देख सकते हैं पीछे वाला ज हचा रगाते हैं कि इससे पता चल जाएंगं कि इतना हमको cut करना है। जो यह थोड़ा थोड़ा हम कट लगें, तो यह 93 रोडे हमने तो इस तरीके से लाइनिंग आप देख पारे होंगे दीख रहा है तो हम इसमें चार कट लगाने वाले हैं और ज्यादा नहीं ये देख पारे होंगे ऐसे चाकू से हम कट लगा रहे हैं और ये दूसरा कट लगा रहे हैं इस तरीके से थोड़ा थोड़ा लगाएं ज्यादा कटने की ज़रूरत नहीं है वरना बीज भी कट जाता है तो इतना हमने आराम से ये काट लिया है और हाथ से ऐसे दबाएंगे ना तो बहुत आराम से दोनों हाथ से तो ये आराम से निकल जाता है देख पा रहे होंगे तो ये उपर का जो है दिख रहा है उसको हमने निकाल द और ये थोड़ा साफ कर लेंगे क्योंकि ये रेशे जैसा दिख रहा है तो हलका सा इसको हम निकाल लेते हैं ऐसे फ्रेश हो जाएगा जब हम इसको छी लेंगे तो आप चाकू से भी इसको जाड़ सकते हैं ये बीज को तो चाकू बहुत हलका है तो इस तरीके से आप कितना भी करेंगे तो नहीं जल्दी होने वाला है तो हमने एक बेलन लिया है और बेलन थोड़ा वजन भी होता है तो इस तरीके से हाथ में हम ले करके ऐसे उपर से हम इसके उपर मार रहे हैं धीरे-धीरे ये देख रहे हैं चोट लगा रहे हैं इसके उपर तो ये बीज भी बह बार जरूर ट्राइ करें बहुत आराम से आप एक केजी भी छिल सकते हैं एक मिनट में मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूले हमारे चैनल तारान और मौदी कियर को और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें जिससे की मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके सबसे पहले तो देखा आपने कितना एजी तरीका है अनार को छिलना ज्यादा जहमत भी नहीं लगता है ये चार से पांच दाने सिर्फ इसमें जो रह गए थे बस इसी तरीके से आराम से आप छिल सकते हैं और ये फ्रेश द